नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीप्ति और आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं अहोई अष्टमी के बारे में आपको पूरी जानकारी देने वाली हूँ कि आपका ये व्रत जो है इस साल कब पड़ने वाला है, इसका क्या शुभ मुहूर्त है और इसको हम क्यों रखते हैं और किस लिए रखते हैं। तो आज मैं सभी चीज़ें आप लोगों को विस्तार से बताने वाली हूँ। तो चलिए हमारे वीडियो को प्रारंभ करते हैं। तो सबसे पहले अहोई अष्टमी का जो व्रत पूजा होती है वो संतान प्राप्ति के लिए होती है, संतान सुख के लिए माताएँ अपनी बच्चों के लिए निर्जला उपवास रखती हैं, उनकी जीवन में सुख शांति समृद्धि रहे इसीलिए, उनका भविष्य अच्छा रहे इसीलिए। तो आज के दिन ये जो पूजा होती है बहुत ही शुभ और मंगलदायक होती है। अहोई माता की जो पूजा होती है वो पार्वती माता के रूप में ही होती है, पार्वती माता को ध्यान में रख के होती है। इस दिन पार्वती माता, शिव भगवान और हमारे गणेश जी की पूजा होती है। तो इस दिन आप अच्छी तरीके से चौक पूर कर आप पटे पटा बिछाइए, उस पर कपड़ा लाल बिछाइए और एक कलश रखें पानी से भरा हुआ, उसके ऊपर एक और कलश रखना चाहिए जो कि आपका करवा चौथ का करवा होता है वो, उसके ऊपर कलावा जरूर बांधें। उसके ऊपर आपको एक प्लेट रखनी है जिसमें अनाज रखेंगे, उसके ऊपर एक फल रखें, मिठाइयाँ रखें या फिर दिया भी रख सकते हैं। इस साल 28 अक्टूबर को गुरुवार को ये अहोई अष्टमी का व्रत रखा जाएगा जो कि बहुत ही शुभ और मंगलदायक होता है। तो आप लोग भी जरूर इस व्रत को करें। और जो ये व्रत होता है ये पार्वती जी के लिए रखा जाता है, सारा सुहाग का सामान जरूर अर्पित करें, उनको टीका लगाएं, दीवार पर उनकी तस्वीर लगा के उनकी पूजा करें। और ये जो पूजा होती है ये संतान के लिए होती है, इसीलिए बहुत सारी जगह पर ये बहुत ही विधि विधान से की जाती है। और जो ये पूजा होती है इसमें आपको ऋतुफल चढ़ाने चाहिए जो कि हरे हों, जैसे कि आपको सीताफल चढ़ा सकते हैं, आप अमरूद चढ़ा सकते हैं, सब्जियां भी चढ़ा सकते हैं हरी। और ये जो व्रत होता है जब आप इसकी कथा पढ़ेंगे, जब कथा सुनेंगे तो एक कलश अलग से भर के रखें, उसमें थोड़े से अनाज डाल दें और अपने हाथों में भी थोड़े से अनाज, गेहूं या जौ या बाजरा लेके आप इसको पढ़ें और अपने हाथों में और अपने गले में ज़रूर इस चीज़ को धारण करें। जो उसकी जो ताबीज होती है, जो इसकी माला होती है चांदी की, वो ज़रूर आप अपने हाथ में रखें। अहोई अष्टमी का जो शुभ मुहूर्त है वो है शाम को पाँच बजकर उनतालीस मिनट से छः बजकर छप्पन मिनट तक। तो इसी मुहूर्त में आप इसकी पूजा जरूर करें। और जो ये पूजा होती है, आप कलश में जो आप पानी भरकर रखेंगे उसको जब पूरी कथा पढ़ लेंगे तो वही जो आप हाथ में लिए हैं, आप जो चीज़ें लिए हैं अपने हाथों में, वो जैसे कि गेहूं है, फूल है और जो आप चीज़ें लिए हुए हैं वो उसी कलश में डाल दें फिर से। और जब तारे निकलेंगे या चांद जो भी आप देखकर पारण करते हैं उस समय आपको अर्घ देना होता है, आप अर्घ दें उसको और अपने पूजा का पारण करें, फिर आप अन्न खा सकते हैं। प्रसाद में आप गुलगुले, पुआ और हलवा जरूर प्रसाद में लगाएं, माता को बहुत ही पसंद होता है, प्रसन्न होती हैं माता।
और हरी सब्जियां, हरे फल जरूर चढ़ाएं, पान वगैरह भी आप चढ़ा सकते हैं। धूप दीप आरती करें, कथा सुने, कथा पढ़ें, सुहाग का सामान जरूर अर्पित करें। सबसे पहले गणेश और गौरी की पूजा करने के बाद ही अहोई माता की पूजा करें। और जो उसकी ताबीज होती है, जो उसकी माला होती है, उसमें हर साल दो दो मोती जोड़ते जाते हैं चांदी के, वो ज़रूर आप पहनें, उस दिन ज़रूर पहनें। और ये जो पारण करना होता है अहोई माता की व्रत की रात में आपको तारों की छाँव को अर्घ देकर, तारों को अर्घ देकर आपको करना चाहिए। कुछ लोग चांद को अर्घ देकर भी खोलते हैं अपना व्रत, तो उसके बाद आप अन्न खा सकते हैं, एक टाइम आप खाना खा सकते हैं पूजा के बाद। और जो आप पूजा करने के बाद अपने बच्चों को भी टीका जरूर लगाएं माता का, और खुद भी आप टीका लगाएं, आरती करें और बच्चों को भी अपनी आरती दें। और ये आपकी जो माला है उसका ध्यान रखें, उस दिन ज़रूर पहनें, अगर आप रोज़ नहीं पहन सकते तो। ये जो पूजा होती है दीपावली के पहले होती है और पूरे एक सप्ताह तक विराजमान रहती हैं माता, तो आप लोग ज़रूर पूजा करें इसकी। कुछ लोग धनतेरस पर भी करते हैं इसकी पूजा, तो आप लोगों के यहाँ जैसा होता है आप वैसा कर सकते हैं, हमारे ऐसा होता है, मैंने आप लोगों को बता दिया है। और अगर इसके रिलेटेड आपको कोई भी और क्वेश्चन हो, मन में डाउट हो, तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। बहुत ही विधि विधान से ये पूजा होती है, बहुत ही श्रद्धा से, मन से ये पूजा होती है। तो आप सभी को अहोई अष्टमी की बहुत बहुत शुभकामनाएं और आपके जीवन में सुख शांति समृद्धि बनी रहे, मैं माता रानी से यही प्रार्थना करती हूँ। आज का ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें, सभी का लाभ हो जिससे। बहुत बहुत धन्यवाद।